हरे कृष्ण हरे कृष्णा, कृष्ण कृष्ण, हरे हरे। हरे राम हरे राम राम राम, हरे हरे। राधे राधे दोस्तों, Bhaktisagar sonika चैनल में आप सबका स्वागत है।
आज हम शुरू कर रहे हैं माघ महात्म का ग्यारहवां अध्याय। तो आइए कथा शुरू करते हैं। पिछले अध्यायों में हमने सुना कि कुंडल और विकुंडल नाम के दो भाई थे, जिन्होंने पूरा जन्म कुछ भी अच्छा कर्म नहीं किया था, लेकिन उसमें से एक भाई ने किसी अच्छे व्यक्ति के साथ दोस्ती की और माघ मास का स्नान किया, जिसकी वजह से उसको स्वर्ग की प्राप्ति हुई। अर्थात हमें अच्छे लोगों का संग करना चाहिए, बुरे लोगों की संगत से बचना चाहिए, क्योंकि इससे भी हमारे पाप पुण्य पर इफेक्ट पड़ता है। इसके अलावा पिछले दस अध्यायों में हमने ये भी सुना कि किस तरह से हमें किस किस चीज़ का दान करना चाहिए, कौन सा व्रत करना चाहिए और कौन सा व्रत करके तेल नहीं लगाना चाहिए इत्यादि। और अब हम ग्यारहवें अध्याय की ओर बढ़ते हैं, जिसमें यमदूत बताता है कि और क्या कर सकते हैं। यमदूत कहने लगा कि हे वैश्य, मनुष्य को सदैव शालिग्राम की शिला में तथा वज्र या कीट चक्र में भगवान वासुदेव का पूजन करना चाहिए, क्योंकि सब पापों को नाश करने वाले, सब पुण्य को देने वाले तथा मुक्ति प्रदान करने वाले भगवान विष्णु का इसमें निवास होता है। शालिग्राम और कीट, वज्र कीट, जिसको गोमती चक्र भी कहा जाता है, इसमें भगवान का वास होता है। जो मनुष्य शालिग्राम की शिला या हरि चक्र में पूजन करता है, वह अनेक मंत्रों का फल प्राप्त कर लेता है। जो फल देवताओं को निर्गुण ब्रह्म की उपासना में मिलता है, वही फल मनुष्य को भगवान शालिग्राम का पूजन करने से यमलोक को नहीं देखने देता। भगवान को लक्ष्मी जी के पास तथा अथवा वैकुंठ में इतना आनंद नहीं आता जितना शालग्राम की शिला या चक्र में निवास करने में आता है। स्वर्ण कमल युक्त करोड़ों शिवलिंग के पूजन से इतना फल नहीं मिलता जितना एक दिन शालिग्राम के पूजन से मिलता है। भक्ति पूर्वक शालिग्राम का पूजन करने से विष्णु लोक में वास करके मनुष्य चक्रवर्ती होता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार से युक्त होकर भी मनुष्य शालिग्राम का पूजन करने से वैकुंठ में प्रवेश करता है। जो सदा शालिग्राम का पूजन करते हैं वे प्रलय काल तक स्वर्ग में वास करते हैं। जो दीक्षा नियम और मंत्रों से चक्कर में बलि देता है वह निश्चय करके विष्णु लोक को प्राप्त होता है।
जो शालिग्राम के जल से अपने शरीर का अभिषेक करता है, वह मानो संपूर्ण तीर्थों में स्नान करता है। गंगा, रेवा, गोदावरी सबका जल शालिग्राम में वास करता है। जो मनुष्य शालिग्राम की शिला के सन्मुख अपने पिता का श्राद्ध करता है, उसके पितृ कई कल्प तक स्वर्ग में वास करते हैं। जो लोग नित्य शालिग्राम की शिला का जल पीते हैं, उनके हजारों बार पंचगव्य पीने से के क्या प्रयोजन। यदि शालिग्राम की शिला का जल पिया जाए तो सहस्त्रों तीर्थ करने से क्या लाभ। जहाँ पर शालिग्राम है वहाँ स्थान तीर्थ स्थान के समान ही है। वहाँ पर किए गए संपूर्ण दान होम करोड़ों गुना फल को प्राप्त होता है। जो एक बूंद भी शालिग्राम का जल पीता है, वह माता के सतनों के दूध पान नहीं करता, अर्थात गर्भाशय में नहीं आता है। शालिग्राम शिला में जो कीड़े मकोड़े एक कोस के अंतर पर मरते हैं, वह भी वैकुंठ को प्राप्त होते हैं। जो फल वन में तप करने से प्राप्त होता है, वही फल भगवान को सदा स्मरण करने से प्राप्त होता है। मोहवश अनेक प्रकार के घोर पाप करने वाला मनुष्य भी भगवान को प्रणाम करने से नरक में नहीं जाता। संसार में जितने तीर्थ और पुण्य स्थान हैं, भगवान के केवल नाम मात्र के कारण से ही प्राप्त हो जाते हैं। इस तरह से हमारा ग्यारहवां अध्याय समाप्त हुआ, जिसमें कि हमने सुना भगवान शालिग्राम की महिमा कि किस तरह से शालग्राम की पूजा करने से हमें अनेकों गुना फल मिलता है। उनके ऊपर चढ़े जल से स्नान करने से हमें करोड़ों गुना तीर्थों का नदियों के समान फल प्राप्त होता है। इसीलिए यत्न कीजिए कि हम भी शालग्राम की पूजा कर सके। धन्य है वो इंसान जो शालग्राम की पूजा करता है, जो उनके दर्शन करता है। तो आइए अब बारहवां अध्याय शुरू करते हैं। यमदूत कहने लगा, बारहवां अध्याय आरंभ। यमदूत कहने लगा कि जो कोई प्रसंगवश भी एकादशी के व्रत को करता है वह दुखों को प्राप्त नहीं होता। मास की दोनों एकादशी भगवान पद्मनाभ के दिन है। जब तक मनुष्य इन दोनों में व्रत नहीं करता उसके शरीर में पाप बने रहते हैं। हजारों अश्वमेघ सैकड़ों वाजपेयी यज्ञ एकादशी व्रत की सोलहवीं कला के बराबर भी नहीं। एकादशी के दिन व्रत करने से ग्यारह इंद्रियों से किए सब पाप नष्ट हो जाते हैं। गंगा, गया, काशी, पुष्कर, कुरुक्षेत्र, यमुना, चंद्रभागा कोई भी एकादशी के तुल्य नहीं है। इस दिन व्रत करने मनुष्य अनायास के वैकुंठ लोक को प्राप्त करता है। एकादशी को व्रत और रात्रि जागरण करने से माता पिता और स्त्री के कुल की दस दस पीढ़ियां उद्धार पाती हैं और वह पीताम्बरधारी होकर भगवान के निकट रहते हैं। बाल, युवा और वृद्ध सब तथा पापी भी व्रत करने से नरक में नहीं जाते। यमदूत कहता है कि हे वैश्य, मैं सूक्ष्म में तुमसे नरक से बचने का धर्म कहता हूँ। मन, क्रम, वचन से प्राण मात्र का द्रोह न करना, इंद्रियों को वश में रखना, दान देना, भगवान की सेवा करना, नियम पूर्वक वर्णाश्रम धर्म का पालन करना, इन कर्मों को करने से नियम पूर्वक मनुष्य नरक से बचा रहता है। स्वर्ग प्राप्त करने की इच्छा से मनुष्य गरीब भी हो तो भी जूता, छतरी, अन्न, धन, जल कुछ ना कुछ दान देता रहे। दान देने वाला मनुष्य कभी यम की यातना को नहीं भोगता तथा दीर्घायु और धनी होता है। बहुत कहने सुनने से ही क्या धर्म से ही मनुष्य बुरी गति को प्राप्त होता है। मनुष्य सदैव धर्म के कार्यों से ही स्वर्ग प्राप्त कर सकता है। इसीलिए बाल्यावस्था से ही धर्म के कार्यों का अभ्यास करना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम बाल्यावस्था में ये कहें कि कोई बात नहीं, अभी तो सारी उम्र पड़ी है। जब हम जवान होते हैं, यौवन होते हैं, नौजवान होते हैं, उस टाइम हम ये सोचते हैं, अरे अभी क्या हुआ है, अभी तो जवानी है, बुढ़ापे में करेंगे। लेकिन जब तक हम पर बुढ़ापा आता है तो हमारा शरीर वैसे ही हमारा साथ छोड़ देता है, कभी यहाँ दर्द, कभी वहाँ दर्द। फिर तो आजकल के माहौल में डॉक्टरों पर ही ध्यान रहता है मित्रों। तो इसीलिए डॉक्टरों के चक्कर काटने से बेटर है कि अभी इसी उम्र में, जिस अवस्था में भी आप हो, आप उसी समय से ही भगवान का पूजन, भगवान का ध्यान कीजिए। इस बारहवें अध्याय में हमें यही बताया गया कि यथाशक्ति दान। अब दान के ऊपर बात चली है तो मैं एक छोटी सी लाइन ज़रूर कहूँगी, आपको हो सकता है अच्छी लगी और हो सकता है बुरी भी लगे। हमारे शास्त्रों में बताया गया कि हमें दान करना बहुत ही ज़रूरी होता है, आवश्यक होता है। और इसमें हमने बारहवें अध्याय में भी यही सुना कि निर्धन भी है तो भी कुछ दान करे, क्योंकि भगवान ने हम सबको किसी न किसी तरह से समर्थ ज़रूर बनाया है। कोई ही होगा जो दान नहीं, जिसके पास किसी चीज़ का दान नहीं होता वो अपना दान करता है। था तो जैसे किसी गुरुद्वारे में जाकर बर्तन धो दिए, मंदिर में झाड़ू लगा दिया, किसी की मदद कर दी, ये भी दान ही होता है, अपना टाइम किसी के साथ स्पेंड करना, किसी को देना। तो भगवान ने सबको समर्थ बनाया है अपने अपने हिसाब से दान करने के लिए। कोई भी पहली बात तो ये ना सोचे कि हम क्या दान करेंगे, हमारे पास तो खुद नहीं है। That is wrong, ऐसा नहीं होता है। भगवान ने सबको कुछ ना कुछ ज़रूर दिया है जिसको हम दान कर सकते हैं। लेकिन मनुष्य फिर भी आज की भागा दौड़ी में इतना ज़्यादा, क्या बोलूँ मैं, हम अगर दान भी करते हैं तो पहले ये सोचते हैं कि तख्ती कहाँ पर लगेगी हमारे नाम की, दान वहीं पर जाकर करेंगे जहाँ पर नाम हो। दरवाजे पर भिखारी भूखा वापस चला जाएगा, लेकिन ऐसी ऐसी जगहों पर जाकर दान करेंगे जहाँ तख्ती पर हमारा नाम चमकेगा। बाद में हम कहते हैं अरे हमने तो दान किया था, दान पुण्य तो इतना करते हैं, हमें लगता तो है नहीं। अजी लगेगा कैसे, जो घर से भूखा गया है उसका क्या। कभी कभी हम देखते हैं अरे ब्राह्मण का पेट तो भरा रहता है। शास्त्रों में बताया गया है कि ब्राह्मण को दान दिया लगता है। भगवान के बाद अगर किसी ने कोई देवता नीचे बनाया गया है तो ब्राह्मण ब्राह्मण को बनाया गया है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि ब्राह्मण को देवता समझकर पूजिए, लेकिन हम देखते हैं ले ब्राह्मण ब्राह्मण का तो पेट पहले ही भरा हुआ, ब्राह्मण को तो सब दान करते हैं, इसको दान देने से क्या होता है।
आज भी ब्राह्मणों को दान देने से पहले हम मार्केट में जाते हैं कपड़ा लेने, खुद का कुर्ता पैजामा हमारा दो हज़ार बाईस सौ का, लेकिन जब पंडित जी का लेने जाते हैं तो पहले ही दुकानदार भी यही बोलेगा, हाँ जी बहन जी, पंडित जी को देना है ये दे दीजिए दो सौ ढाई सौ रुपये का, पंडितानी को देना है सूट दो सौ ढाई सौ रुपये का। अरे भाई, जब हम दो दो तीन तीन हज़ार के ड्रेसेस पहनते हैं तो वो क्यों नहीं पहनते? आजकल के तो पंडित पंडितानी भी मोटिफाई बड़े हो गए हैं, उन्हें भी आजकल का माहौल पसंद नहीं आता है, वो भी नहीं पहनते हैं, फिर वो कचरे के डब्बे में जाते हैं। इसीलिए दान पुण्य आपका लगता नहीं है। दान पुण्य कीजिए यथाशक्ति। यथाशक्ति का मतलब कि हमें भगवान ने जितनी शक्ति दी है उसके हिसाब से दान कीजिए। अब हमारी खुद की तो मंथली इनकम पचास हज़ार है, एक लाख है, मतलब डेली का हम एक हज़ार कमा रहे हैं, लेकिन जब पंडित जी को देना तो उसका दसवां हिस्सा भी नहीं, तो सोचते हैं कि दस रुपये दे दिए बहुत हैं, बीस रुपये दे दिए, पचास दे दिए। अपनी पहले हम खुद देखें कि हम कितना कमाते हैं दिन में, उसके बाद सोचें कि हमें उसमें से कितना दान करना है। तो आगे की कथा सुनने के लिए हमारे साथ बने रहिए। धन्यवाद। यदि आपको हमारी बातें अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और अगर बुरी लगी हो तो हम क्षमा चाहते हैं। आगे के अध्याय सुनने के लिए हमें ज़रूर लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करते रहिए। कमेंट बॉक्स में जय श्री राधे लिखते रहिए। धन्यवाद।